दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं पेट्रोल के भाव दिन प्रतिदिन कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसमें लोग मतलब काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हैं और लोग जो है अपना जो पेट्रोल वाला जो गाड़ी है उसको छोड़ करके वैकल्पिक गाड़ी की तरफ जाना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। तो वैकल्पिक गाड़ियों के रूप में यहाँ पर देखा गया है कि e-bike, ई स्कूटर्स के तरफ लोगों का ध्यान जो है ज़्यादा बढ़ रहा है, लोग इसे ख़रीदना चाह रहे हैं। तो ऐसे में ये एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है आपके लिए कि e-bike और e-scooter के जो स्पेयर पार्ट्स होते हैं, जो उससे रिलेटेड उसका बिजनेस जो है वो आप करेंगे, साल 2022 में भी अगर इस्टाब्लिश करेंगे तो ये अच्छा रन करने वाला बिजनेस है, काफ़ी ज़्यादा कमाई भी होगा इस बिजनेस में, क्योंकि लोग जो है अब पेट्रोल वाली जो गाड़ियाँ हैं उसको छोड़ करके धीरे धीरे ही बैटरी वाली जो जितनी भी गाड़ियाँ हैं, फोर व्हीलर भी है और टू व्हीलर भी है, जितने भी गाड़ियाँ हैं जो बैटरी से चलती है उसका पार्ट्स अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं उसके पार्ट्स का, तो ये एक सुनहरा मौका है। आप अभी अगर इस बिजनेस को करते हैं तो ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा आपके लिए स्टार्टिंग में, क्योंकि लोग जो है जितने भी मतलब पेट्रोल के भाव वगैरह हैं वो सुन के ही चौंक जा रहे हैं, तो ख़रीदने के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। पेट्रोल डलवाने के समय में जो है लोगों को मुश्किल का जो सामना करना पड़ा, क्योंकि जो बजट है उन लोगों के पास घर भी चलाने हैं, महंगाई सारी चीज़ों का महंगाई है। ऐसे में आम लोगों के लिए टू व्हीलर जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल कर रहा है अभी के दिनों में, क्योंकि उन लोगों को मार्केट भी जाना हो तो बाइक लेना पसंद कर रहे हैं, बाइक से जा रहे हैं आ रहे हैं, मार्केट हो या कहीं भी मतलब घूमने भी निकलना है तो बाइक वगैरह से जा रहे हैं। तो इसमें क्या हो रहा है कि थोड़ा सा जो पेट्रोल है वो ज़्यादा जल रहा है, तो पेट्रोल को बचाने के लिए, अपने जेब ढीले न करने के लिए लोग जो है यहाँ पे आपको बैटरी वाले गाड़ियों की तरफ आकर्षित हो रहे हैं। तो इसमें आपको करना क्या है, स्टार्टिंग में क्या करना है कि आपको टू व्हीलर का जो पार्ट्स वगैरह है उसका लिस्टिंग करना है। सबसे पहले ये समझिए आपको करना कहाँ है, ये बिज़नेस आप किस जगह पे करेंगे तो आपका बिजनेस रन करेगा। तो ये समझिए जहाँ पे ऑलरेडी जो बाइक वगैरह के गैरेज वगैरह है जिस लाइन में, उस लाइन में आपको अगर जगह मिल रहा है तो वैसे लाइन में आप ज़रूर कीजिए। तो e-bike e-scooter भी है तो वो भी बिगड़ेंगे तो आपको जो है कि मैकेनिक की तरफ ही लोग भागेंगे, वहीं पर लेकर के जाएंगे कि आखिर इसमें परेशानी क्या है, इसको देखिए समझिए। तो ये भी एक परेशानी है कि इसको रिपेयर कौन करेगा, तो रिपेयर वही करेगा जो पहले से बाइक वगैरह स्कूटी वगैरह रिपेयर कर रहे हैं, वही लोग, जाहिर सी बात है ये e-bike और e-scooter का भी रिपेयर कर पाएंगे। हालांकि इलेक्ट्रिकल फील्ड में नहीं कर पाएंगे, वो एक अलग इशू है, लेकिन अधिकांश फील्ड के जो प्रॉब्लम्स है जैसे कि चक्का ढीला होना, इंडिकेटर वगैरह, हेडलाइट वगैरह, ये सारे रिपेयरिंग कर सकेंगे। तो ऐसे में आपको इस एरिया को देखना है, जैसे कि पहले से ऑलरेडी वहाँ पे मोटरसाइकिल का जो वर्कशॉप वगैरह है, तो इसी के एरिया के आसपास में आपको एक अच्छा सा स्वीट सा जगह ढूंढना है। जगह कितनी होनी चाहिए, जगह आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। ये इस बिज़नेस को चलाने के लिए आपके पास सामने में मैकेनिक वगैरह नहीं है, गैराज वगैरह अगर नहीं रखते हैं तो अगल बगल के जितने भी गैरेज वाले हैं तो वो आपसे पार्ट्स वगैरह ज़रूर लेंगे। हम बात करते हैं एरिया की, तो डेढ़ सौ से 200 स्क्वायर फीट का अगर एरिया मिल रहा है आपको तो फटाक से आप इस बिज़नेस में हाथ बढ़ाइए। रेट की तो बात ही मत पूछिए, क्योंकि इस बिज़नेस में अभी जो है सी कंपटीशन बहुत ज़्यादा कम, ज़्यादातर दुकानें आपको इस फील्ड में अभी नहीं मिलेगी। तो ये कमाने का सुनहरा मौका है, आप गंवाइए नहीं। अगर आप करना चाहते हैं एक नया बिज़नेस तो ये बिज़नेस आंख बंद करके कीजिए। बस थोड़ी सी अनुभव जो है वो होनी चाहिए। अगर आपके पास अनुभव है तो इस बिज़नेस में लग जाइए। और स्टार्टिंग में आपको कौन-कौन से आइटम्स रखने होते हैं, जैसे कि आइटम्स की लिस्टिंग वगैरह जो है वो मैं अपकमिंग वीडियोस में मैं आप लोगों को ज़रूर शेयर करूँगा। फ़िलहाल जो ये business idea मेरे दिमाग में आया तो वो ये मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो जो मेन मेन चीज़ें हैं मैं उसके नाम वगैरह वो आप लोगों को मैं शेयर कर रहा हूँ। हालांकि इसका डिटेल वीडियो जो है इसके आइटम्स के ऊपर एक अलग वीडियो आने वाला है। तो आइटम्स आप समझिए, आइटम्स कौन-कौन से रखने होंगे। तो आपको स्टार्टिंग में देखिए इंजन से रिलेटेड आइटम जो है वो यहाँ पर, जैसे कि इंजन ऑयल वगैरह ये सब आइटम आप लोग नहीं रखना है। अब तो इंजन के जगह पे मोटर हो गया तो मोटर तो हो ही गया, और चक्के को नचाने के लिए वहाँ से जो कनेक्टेड रहते हैं चैन, तो ये चैन रखने होंगे। थोड़ा सा अब पिछले चक्के की हम बात करें तो वहाँ पे ग्रीज वगैरह भी रख-, लगता है, तो वहाँ पर ग्रीज वगैरह भी ज़रूरी पड़ेगा आपको। जितने भी मॉडल्स के बाइक और e-scooter होंगे उसके अलग-अलग तरीके के हेडलाइट्स, हेडलैम्प वगैरह होंगे, तो ये सभी रखने हैं आपको। डिजिटल मीटर होता है, डिजिटल मीटर रखने हैं आपको। और स्पीड कंट्रोलर वगैरह जो होता है, वायर टाइप का जो है स्पीड कंट्रोलर आता है, वो स्पीड कंट्रोलर आपको रखने हैं। और आपको आगे का चक्का का टायर वगैरह जो हो गया, अंदर के ट्यूब वगैरह हो गया, और ब्रेकिंग से रिलेटेड जो है कि ब्रेकिंग के वायर वगैरह होंगे और ब्रेकिंग के पैड वगैरह होंगे, ये सभी आइटम्स जो है एक बार मैं आप लोगों को लिस्टिंग करके दिखा दूंगा, समझा दूंगा आपको। लेकिन फ़िलहाल आप मोटा-मोटी ये चीज़ समझिए कि इस बिज़नेस में कंपटीशन अभी बहुत कम है। आप अगर 2-3 लाख रुपया भी अगर इन्वेस्टमेंट करने की इच्छा रखते हैं तो इस फील्ड में ज़रूर से कीजिए, क्योंकि ये फील्ड जो है अभी उभरता हुआ है। कई सारे जो युवा लोग हैं तो युवा लोग भी चाहते हैं कि जो है कि मेरा वातावरण पर्यावरण जो है वो दूषित ना हो। पेट्रोल डीजल से चलने वाली गाड़ियाँ जो है हल्की फुल्की जो प्रदूषण करती है उससे जो है हमारा पर्यावरण जो है वो दूषित हो रहा है। और e-bike e-scooter को चार्ज करने के लिए चार्जिंग वगैरह जो आते हैं तो चार्जिंग से रिलेटेड आइटम्स आप रखते हैं, जैसे वायर के साथ साथ सॉकेट भी रखने होंगे अच्छी क्वालिटी का, जिसमें प्लगिंग करके कस्टमर जो है अपनी बाइक को चार्ज कर सके, तो ऐसे आइटम भी आपको रखने होंगे। चार्जिंग में क्या होता है कि अगर चार्जिंग के अंदर अगर कोई प्रॉब्लम बोर्ड में आता है तो बोर्ड से रिलेटेड कैपेसिटर वगैरह जो होते हैं अंदर के, अगर मटेरियल्स अगर पॉसिबल है स्टार्टिंग में तो आप वो रखिए, वरना आप केवल चार्जर ही रखिए, नया सेट रखिए स्टार्टिंग में, क्योंकि अभी एक या दो साल क्या होता है कि कंपनी की तरफ से भी चार्जर पे वारंटी आता है, तो वो हो सकता है कंपनी में वो रिप्लेस हो जाए। तो स्टार्टिंग में आप ना भी रखें तो कोई दिक्कत, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जो मेन चीज़ें हैं, जैसे कि आप एक या दो महीने कहीं पे अगर बड़े शहर जो है दिल्ली वगैरह अगर जाते हैं तो वहाँ पे एक या दो महीने किसी बड़े शॉप पे आप अपना थोड़ा सा टाइम दे देंगे तो काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। क्योंकि दिल्ली जैसे बड़े शहरों से ही ये इलेक्ट्रिक के जो बाइक और स्कूटर के जो सामान है वो वहीं से डिलीवर होते हैं अधिकांश। तो आप वहाँ अगर पहुँच जाते हैं डायरेक्टली तो काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा वहाँ पर। अगर आप जाएँ, अगर मौका मिलता है एक दो महीने इन्वेस्ट करने के, तो आप किसी अच्छे से शॉपकीपर के पास वहाँ पे टाइम दीजिए और टाइम देंगे तो कई सारे जो हिडन नॉलेज है इस बिज़नेस से, e-bike और e-scooter के पार्ट्स के, वो वहाँ से सीखने को मिलेंगे। अभी बहुत सारे इसमें जो पार्ट्स है वो आपको मतलब याद रखना होगा, देखना होगा कि वो मान के चलिए कोई कस्टमर आपसे e-bike का अगर कोई पार्ट अगर पूछ दे, मांग दे, तो आपको ध्यान में नहीं आएगा कि ये क्या है। तो ये सभी चीज़ें वहाँ पे जानने और सीखने को मिलेगा आपको। तो थोड़ा सा समय जो है वो आपको वहाँ पे इन्वेस्ट करने ही पड़ेंगे। तो ये हो गया आपका e-bike और e-scooter से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स वगैरह। तो अब हम बात करते हैं आपको इन्वेस्टमेंट कितना करना चाहिए। तो देखिए, इन्वेस्टमेंट में बात करते हैं, स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा मतलब पचास हज़ार एक लाख रुपए का ही इन्वेस्टमेंट करें अगर पॉसिबल है तो, या आप चाहें तो इससे ऊपर भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये आपके बिजनेस के लेवल के ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने बिजनेस को कितना बड़ा करना चाहते हैं। बिजनेस अगर आप एक केवल शहर को हैंडल करना है तो कम से कम चार पाँच लाख रुपया का आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरा केवल एक एरिया हो, अब मैं दस पंद्रह जो मैकेनिक वगैरह हैं मैं केवल उन्हीं लोगों से अपना प्रॉफिट लूँगा, केवल दस पंद्रह लोगों की जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वही मैं सेल करूँगा, तो आप चाहें तो उसे पचास हज़ार एक लाख रुपया में भी खोल सकते हैं। तो अगर प्रॉफिट की बात करें इस फील्ड में, स्टार्टिंग में ही आपको प्रॉफिट ज़्यादा मिलने वाले हैं, क्योंकि कॉम्पिटिटर्स जो लोग हैं वो बहुत कम है मार्केट में। हो सकता है आप शहर के इकलौते ऐसे बिजनेसमैन हैं जो कि e-bike और e-scooter के पार्ट्सों को आप डील करते हैं, तो काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी रहेगा आपके लिए कि हाँ हम प्रॉफिट मार्जिन को थोड़ा सा ऊपर लेकर के जाएँ। तो बात करूँ यहाँ पे नॉर्मली जैसे कि 20 से 30 परसेंट का तो आपका है ही है, इससे कई आइटम में इससे प्लस भी प्रॉफिट मार्जिन जा रहा है। सीधी सी बात है, इस बिज़नेस में प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों ये रहा e-scooter और e-bike के पार्ट्स के बिजनेस के बारे में थोड़ा सा जानकारी। ये जानकारी आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मुझे इसके पार्ट्स के वीडियो डिटेलिंग में बनाने चाहिए कि नहीं बनाने चाहिए, नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा। तो बस आज के लिए जानकारी इतना ही। अगर वीडियो में कुछ पसंद आया हो तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस वगैरह आप लोगों के लिए लेकर के आते रहूँगा। नए नए बिजनेस आइडियाज़ और जितने भी बिजनेस है उस बिजनेस के हिडन ट्रिक्स वगैरह जो है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करते रहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।